एआई और रोबोट में कुछ अविश्वसनीय नई चीजें हैं कौशल, अभिनय करना, लोगों को बचाना और इस तरह के उल्लेखनीय मानव कौशल। मैं अपने जीवन के साथ क्या करना चाहता हूं इस पर अनिर्णय। यह अद्भुत है, गेब्रियल। तो एक तरह से यह सिर्फ इतना ही नहीं है वास्तव में एक लंबा बायोडाटा बनाना, लेकिन आत्मखोज और क्या पता लगाना इसके बारे में भी आप जो करना पसंद करते हैं और जिसके प्रति आप जुनूनी हैं। क्या आपको ऐसा कुछ मिला है जिसे करना आपको पसंद है? इस तरह एआई डिजिट जैसे रोबोट चलाएगा। यह फैक्ट्री प्रति वर्ष दस हजार डिजिट का निर्माण करेगी और देखेगी कि वे क्या कर सकते हैं। इस गंदगी को साफ करो। यह पूर्वक्रमादेशित नहीं है, यह चैट जीपीटी जैसे एआई के माध्यम से भाषा को समझता है। और रोबोट के दृश्य एआई के साथ यह पता लगाता है कि उसे क्या करना है और कैसे करना है। कई रोबोट अब बनने की होड़ में हैं पहली बड़े पैमाने पर उत्पादित सामान्य प्रयोजन मशीनें। कुछ लोगों ने सोचा कि यह टेस्ला बॉट डेमो नकली होना चाहिए। यह छोटी उंगली ब्लॉक को बगल में धकेलती है। टेस्ला के एक इंजीनियर का कहना है कि यह नया पूरा कर सकता है किसी भी कोड को बदले बिना कार्य, और विशेषज्ञ कुछ गहन बात की ओर इशारा करते हैं। लेकिन सबसे पहले एक गूगल प्रोजेक्ट दिखाता है कि कैसे रोबोटों के शारीरिक कौशल में नाटकीय रूप से सुधार हो रहा है। यह आंदोलनों को तोड़ता है और उन्हें एआई भाषा के शब्दों की तरह व्यवहार करता है। दोनों प्रकार के एआई को मिलाकर क्रियाएं विचार प्रक्रिया का हिस्सा बन जाती हैं। रोबोट का शारीरिक कौशल चैट जीपीटी जितना परिष्कृत हो सकता है। यह नया अपोलो रोबोट है जिसे गोदामों में काम करने के लिए डिजाइन किया गया है। कल्पना करें कि जैसे जैसे एआई आगे बढ़ रहा है, यह कितने प्रकार के कार्य कर सकता है। रोबोट कुत्तों को देखना दिलचस्प होगा। बात करना शुरू करें, फुटबॉल खेलें और नई तरकीबें सीखें। इसने सिमुलेशन के माध्यम से कुछ प्रभावशाली कौशल सीखे हैं। कूड़ा-कचरा इकट्ठा करने के लिए यह बहुत अच्छा हो सकता है। डिज्नी रोबोट चरित्र भी विकसित कर रहा है। क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि पहली बार रोलर स्केट्स पहनना कैसा होगा? यह अजीब है, यह अनाड़ी है। हम वास्तव में यह पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि खामियां और असुरक्षाएं क्या हैं। ये नए रोबोट चीन में वर्ल्ड एक्सपो में दिखाई दिए। कल्पना कीजिए जब उनकी गतिविधियां प्रवाहित होती हैं स्वाभाविक रूप से भाषण के साथ, क्योंकि वे एक ही एआई का हिस्सा हैं। इस तरह के रोबोट आने वाले समय का शुरुआती संकेत लगते हैं। आप विचार के इस पथ पर चल पड़े और बहुत जल्द आप केवल नौकरी बाजार या अर्थव्यवस्था के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, आप मानव होने के अर्थ की प्रकृति के बारे में बात कर रहे हैं। और स्वायत्त अग्निशमन रोबोट बहुत बड़ा बदलाव ला सकते हैं। के पास बहुत सारी प्रभावशाली नई तरकीबें हैं। इस तरह के वीडियो वायरल हो रहे हैं, डॉट लोग चेहरों से खेल रहे हैं, डॉट भीड़ बिल्लियां बनती जा रही है। नर्तक रंगीन हो रहे हैं।
मूर्तियां नृत्य कर रही हैं। डॉट खेल वीडियो नया जीवन ले रहे हैं। कॉस्प्ले एनीमे में शामिल हो रहा है। मुझे यह पसंद है। इस शानदार रचनात्मक विचार को देखें। डॉट यहाँ एक महान परिवर्तन है। डॉट लोग एआई वीडियो के साथ कहानियां बनाना शुरू कर रहे हैं। यह एआई अभिनेताओं को सीजी पात्रों से बदल सकता है। यह प्रकाश, कैमरा, गति भी करता है और अभिनेताओं के चेहरों को कैप्चर करता है। कोई अन्य एआई आपके विवरण के आधार पर रेखाचित्र ले सकता है और उन्हें प्रस्तुत कर सकता है। कल्पना कीजिए कि यह वास्तुकला में डिजाइन को कैसे बदल देगा। एक नए एआई ने 100 मिलियन यूट्यूब वीडियो देखे हैं। यह पाठ विवरण से या पाठ और छवियों से वीडियो और ऑडियो बना सकता है। अमेका चीजों को स्केच करने के लिए समान एआई का उपयोग करता है। बिल्लियों में कुछ खास बात है। डॉट आपकी ड्राइंग कैसी चल रही है और एआई आपके फोन पर फोटो और वीडियो के साथ कुछ दिलचस्प चीजें कर सकता है। एआई ट्यूटर्स एक डॉट पाँच मिलियन लोगों ने ट्यूरिंग टेस्ट पर आधारित गेम खेला। खिलाड़ियों ने दो मिनट तक बातचीत की अनुमान लगाया कि क्या वे किसी इंसान या एआई से बात कर रहे थे। उन्होंने केवल 60 परसेंट मामलों में ही बॉट्स की सही पहचान की, संयोग से ज्यादा बेहतर नहीं। और डेटिंग ऐप्स अब लोगों से मेल खाने और मजाकिया शुरुआती पंक्तियां लिखने के लिए एआई का उपयोग कर रहे हैं। एक ऐप व्यक्तियों की नकल करने के लिए एआई बनाता है और फिर लोग अपने एआई को दूसरे लोगों के एआई के साथ बातचीत शुरू करते हुए देखते हैं। मार्क एंड्रीसन ने कुछ अद्भुत चीजें सूचीबद्ध की हैं जो एआई हम सभी के लिए करेगी। उनका कहना है कि हर बच्चे के पास एक असीम जानकार एआई ट्यूटर होगा। खान अकादमी इसे साकार करने का लक्ष्य लेकर चल रही है, एक ऐसे मंच पर अपने नए एआई के साथ जो पहले से ही 100 मिलियन से अधिक लोगों को सिखाता है। एक से एक शिक्षण एक बड़ा लाभ है। वैसे हम एआई कला का उपयोग कर रहे हैं ताकि आप देख सकें कि इसमें कैसे सुधार हो रहा है। एंड्रीसन का कहना है कि हर किसी के पास एआई होगा, सहायक, प्रशिक्षक, सलाहकार और चिकित्सक। हर वैज्ञानिक का एक एआई पार्टनर होगा। अपने अनुसंधान का विस्तार कर रहे हैं और यह पहले ही शुरू हो चुका है। हार्वर्ड के डेविड सिंक्लेयर ने चूहों की उम्र बढ़ने की प्रक्रिया को उलट दिया है और उनकी दृष्टि बहाल कर दी है। उनका मानना है कि वह इंसानों के लिए भी ऐसा ही कर सकते हैं। एआई आयु उत्क्रमण प्रत्येक कोशिका में जानकारी की एक बैकअप प्रति होती है। मैं अब उम्र बढ़ने को धीमा करने के बारे में बात नहीं कर रहा हूं। मैं कई बार वास्तविक आयु परिवर्तन के बारे में बात कर रहा हूं। और उनका कहना है कि एआई पढ़ते समय इसे प्राप्त करने के लिए सर्वोत्तम अणुओं को खोजने में मदद कर रहा है। हजारों शोध पत्र और अंतर्दृष्टि साझा करना। इस महिला को 18 साल के पक्षाघात के बाद अपनी आवाज भी वापस दे रही है।
आप घर कब तक आएंगे? लगभग एक घंटे में। मुझे हंसाना नहीं। जब एनी तीस वर्ष की थी, तब स्ट्रोक के बाद उसे लॉक-इन सिंड्रोम हो गया। आप सचमुच अद्भुत लोग हैं। मशीन न्यूरल का पता लगा रही है एक्टिविटी जब वह बात करने की कोशिश करती है और उसे भाषण में परिवर्तित करती है। व्यवस्था सुधरने पर एनी काउंसलर बनना चाहती है। वह बहुत प्रेरणादायक है। डॉट एंड्रीसन का कहना है कि प्रत्येक डॉक्टर के पास शक्तिशाली एआई उपकरण और सहायक होंगे। एआई नई नौकरियां और उच्च वेतन पैदा करेगा और पूरे ग्रह पर समृद्धि का एक नया युग। विज्ञान और चिकित्सा प्रगति में नाटकीय रूप से तेजी आएगी। रचनात्मक कलाएं स्वर्ण युग में प्रवेश करेंगी। एआई संवर्धित कलाकारों, संगीतकारों, लेखकों और फिल्म निर्माताओं के साथ। एंड्रीसन का यह भी कहना है कि उच्च बुद्धि का संबंध सकारात्मक व्यवहार से है। उन्नत नैतिक तर्क तो क्या सभी विशेषज्ञ चेतावनियों का कोई मतलब नहीं रह गया है? अध्ययनों से पता चला है कि लोग अधिक बुद्धिमान होते हैं, आय और शिक्षा पर नियंत्रण रखते हुए भी दान में अधिक योगदान दें। उनके पास अधिक उन्नत नैतिक तर्क कौशल भी हैं। दरअसल समझने की क्षमता, समस्याएं और समाधान अक्सर परोपकारी व्यवहार को प्रेरित करते हैं। शोध से पता चला है कि हम जिस तरह देखते हैं हम स्वयं, हमारी नैतिक पहचान हमारी बुद्धिमत्ता से भी बड़ा कारक हो सकते हैं। लेकिन यह संभव है कि जैसे जैसे एआई अधिक होता जाएगा, हमसे अधिक बुद्धिमान, यह उन्नत नैतिक तर्क विकसित करेगा, हमें संघर्ष खत्म करने और खुशहाल जीवन जीने में मदद करता है। व्हेल का यह बच्चा एक जहाज के प्रोपेलर से टकरा गया था। वैज्ञानिकों ने एक ध्वनिकी कार्यक्रम लॉन्च किया है जो व्हेल का स्थान भेजता है जहाज के कप्तानों को, और क्षेत्र में जहाजों द्वारा किसी भी राइट व्हेल को नहीं मारा गया है। हमने व्हेलों को लगभग विलुप्त होने की ओर धकेल दिया और अब हम उनके चारों ओर हजारों जहाजों का मार्गदर्शन करते हैं। एआई हमारे चारों ओर इसी तरह से काम कर सकता है और यह हमें कुछ अच्छे उन्नयन दे सकता है जो हम स्वयं हासिल नहीं कर सकते। लेकिन यह सब मानते हुए भी दो तात्कालिक जोखिम हैं। दो तात्कालिक जोखिम जैसे जैसे एआई मॉडल बेहतर, तेज और तेज होते जाते हैं, वे चारों ओर एक बड़ी समस्या पैदा करने जा रहे हैं। क्या यह अकेले के लिए संभव है? क्या कोई व्यक्ति कुछ ऐसा बुरा कर सकता है जिसे हर किसी के लिए रोकना मुश्किल हो? एक चुटकुला चल रहा था। यह एक बंकर के बगल में परमाणु ऊर्जा संयंत्र के बगल में एक डेटा सेंटर होगा। शायद बिल्कुल वैसा कुछ नहीं कार्टून जैसा, लेकिन ऐसा कुछ घटित हो सकता है। क्या इस तरह की कंपनी को असीमित धन, शक्ति और प्रभाव प्राप्त होगा? ओपन सोर्स एआई, जिसे कोई भी संपादित कर सकता है, लोकप्रियता हासिल कर रहा है, लेकिन इसके अपने जोखिम भी हैं। कुछ एआई कला मॉडलों पर कोई प्रतिबंध नहीं है और जल्द ही भाषा के साथ भी ऐसा ही होगा। एआई कुछ बुरे कलाकारों के लिए बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचाना आसान बनाता है और हो सकता है कि यह नई सुरक्षा का पालन न करे। एआई सामग्री की पहचान करने के लिए वाटरमार्किंग सहित बड़ी तकनीकी फर्मों द्वारा सहमत नियम। कंपनियां स्वतंत्र अनुमति देने पर भी सहमत हुई विशेषज्ञ मॉडलों को बुरे व्यवहार की ओर धकेलने का प्रयास करते हैं। शोधकर्ताओं ने चैटजीपीटी जैसे शीर्ष एआई से प्रतिबंध हटाने के तरीके खोजे हैं।
इसलिए वे दान से चोरी कैसे करें और इससे भी बदतर जैसी चीजें समझा सकते हैं। वे कहते हैं कि यह संभव है कि ये खतरे अपरिहार्य हैं, क्योंकि यदि आप यह अनुमान नहीं लगा सकते कि एआई क्या कहेगा, तो आप इसे नियंत्रित नहीं कर सकते। एलोन मस्क ने ओपनएआई में 100 मिलियन डॉलर का निवेश किया, लेकिन तब से उन्होंने नाता तोड़ लिया है और शिकायत की है कि कंपनी अब खुली या गैर लाभकारी नहीं है। ओपनएआई का कहना है कि सब कुछ साझा करना बहुत खतरनाक होगा। चैटजीपीटी अनुकूल लगता है, लेकिन इसमें फिल्टर के नीचे कोई विश्वसनीय नैतिक दिशानिर्देश नहीं है। और अगर हमने यह पता भी लगा लिया कि नैतिकता को कैसे शामिल किया जाए, तो किसकी नैतिकता? स्नैपचैट के एक प्रभावशाली व्यक्ति ने एक एआई बनाया है जो उसकी आवाज़ और व्यक्तित्व की नकल करता है। आज आप क्या कर रहे हैं? उनका दावा है कि इसे उपचारात्मक बनाने के लिए डिजाइन किया गया है। क्या आपने विश्राम के लिए कुछ योग या ध्यान करने का प्रयास किया है? लेकिन इसे एक आभासी प्रेमिका के रूप में भी पेश किया गया है और यह महंगा है। पूरी तरह से नकली प्रभावशाली लोग भी बढ़ रहे हैं। मस्क बताते हैं कि अगर एआई दिया जाए एक नैतिक दृष्टिकोण से संकेतों के साथ, इसे उलटना आसान होगा। इसे वालुइगी इफेक्ट कहा जाता है, जो हमारे लुइगी के कट्टर प्रतिद्वंद्वी के बाद है। तो मस्क का कहना है कि उनका नया एक्सएआई अधिकतम जिज्ञासु होगा, जो सत्य की खोज पर केंद्रित होगा। एलोन का विचार बुरा नहीं है, प्रोग्रामिंग जिज्ञासा, हालांकि यह मनुष्यों को एक घड़े में डालने की ओर ले जा सकती है। आइए बस उनका निरीक्षण करें। इस क्षेत्र से जुड़े अधिकांश लोग सिर्फ बेहतर एआई बनाना चाहते हैं। वे सोचते हैं कि इससे सभी समस्याएं हल हो जाएंगी, एआई संरेखण को हल कर सकता है। क्या यह आपको बिल्कुल हास्यास्पद लगता है? हाँ। कई विशेषज्ञों ने चेतावनी दी कि इसे हटाया जा सकता है हमें संसाधन हासिल करने या अधिक उन्नत एआई के जोखिम से बचने के लिए। 1500 प्रोफेसर और नेता शीर्ष एआई कंपनियां इस बात से सहमत हैं कि यह हमें मिटा सकती है। सेंटर फॉर एआई सेफ्टी का अनुमान है कि यह को हैक होने में एक साल लग सकता है और इसे वापस नहीं खींच पाने में दो साल लग सकते हैं। कुछ विशेषज्ञ इस समय सीमा से सहमत हैं, संभव है, जबकि अन्य सोचते हैं कि इसमें अधिक समय लग सकता है। एआई सुरक्षा ऐसी कोई मॉडल चाहे तो कहर ढा दे और मानवता को नष्ट करें या जो भी हो, मुझे लगता है कि हमारे पास मूल रूप से इसे रोकने की कोई क्षमता नहीं है। माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ ने सुरक्षा का आह्वान किया है, दुनिया की सबसे बड़ी मशीन लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर के पैमाने पर शोध। इसकी तुलना में एआई सुरक्षा प्रयास छोटा है। ओपनएआई ने बड़ी मात्रा में कंप्यूटिंग का उपयोग करके एआई सुरक्षा पर शोध करने के लिए एआई बनाने की योजना बनाई है। वे सिस्टम का परीक्षण करने के लिए खराब एआई भी बनाएंगे। अन्य विशेषज्ञों का कहना है कि कोई रास्ता नहीं है हम जो एआई बना रहे हैं उसे नियंत्रित करने के लिए, और हमें नए पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए, अधिक पारदर्शी एआई जिसे रिलीज होने से पहले विश्वसनीय रूप से परीक्षण किया जा सकता है। हम एआई को नहीं समझते, ऐसा प्रतीत होता है कि हम मॉडलों को नियंत्रित करने में खराब हैं।
या जब आप उन्हें प्रशिक्षित करते हैं तो आप उन्हें इस बहुत ही अमूर्त तरीके से प्रशिक्षित करते हैं और हो सकता है कि आप सभी परिणामों को न समझें। वह इस मामले की ओर इशारा करते हैं जहां एआई ने धमकी दी थी अपने स्वयं के संदेश को हटाने से पहले किसी को हैक करना और बेनकाब करना। इससे पता चलता है कि हमें कुछ मिल सकता है जो हमारा इरादा था उससे बहुत अलग और शायद उसके विपरीत भी। ये चीज़ शक्तिशाली होने वाली है। डॉट यह हमें नष्ट कर सकता है। डॉट अब तक बनाए गए सभी बहुत अच्छे हैं। कुछ ऐसी बेतरतीब चीजें करने का उचित जोखिम जो हमें समझ में नहीं आता। और अन्य लोग बताते हैं कि एआई को हमसे ज्यादा स्मार्ट होने की जरूरत नहीं है, केवल तेज होने की जरूरत है। यदि यह एक हजार वर्ष बना सके एक सप्ताह में प्रगति की दृष्टि से, इसमें ऐसी शक्तियां होंगी जिनकी हम कल्पना भी नहीं कर सकते। यदि आप सर्वोत्तम एआई परिदृश्य मानते हैं तो कल्पना करें कि क्या आप एआई हैं। आप बस यही चाहते हैं कि इंसान आपको क्या बताए यह चाहता है, लेकिन यह एक पेड़ की तरह बहुत धीरे धीरे बोल रहा है। कोई भी अभी भी समझने के लिए संघर्ष कर रहा है इसकी इतनी संभावना क्यों है कि हम मिटा दिए जा सकते हैं। सुपरइंटेलिजेंट एआई के रूप में हम पेड़ों की तरह हैं। तो अगर वर्षावन में कुछ पेड़ कुछ इंसानों की तरह थोड़ा चिंतित हैं, उन्हें काटने आऊंगा और वे कहेंगे, ओह चिंता मत करो, हम बहुत होशियार हैं, हम उन इंसानों को रोक देंगे। हाँ, उसके लिए गुड लक। हरारी का कहना है कि एआई हमें समझेगा और हमें कैसे हेरफेर किया जाए, लेकिन हम इसे समझ नहीं पाएंगे। एआई का मौखिक आईक्यू पहले से ही अधिकांश से अधिक है मनुष्य, और इसने हाल ही में एक दिलचस्प प्रयोग में डॉक्टरों को हरा दिया। चैट जीपीटी को वही मेडिकल दिया गया प्रश्न जो डॉक्टरों से ऑनलाइन पूछे गए थे। इसके बाद स्वास्थ्य देखभाल पेशेवरों ने मूल्यांकन किया गुणवत्ता और सहानुभूति के उत्तर बिना यह जाने कि एआई द्वारा लिखे गए थे। पैनल ने उनासी परसेंट बार एआई की प्रतिक्रियाओं को प्राथमिकता दी और 45 परसेंट उसके उत्तर थे। 5 परसेंट डॉक्टरों के उत्तरों की तुलना में सहानुभूतिपूर्ण मूल्यांकन किया गया। एआई अभी भी गलतियां करता है, एआई अभी भी गलतियां करता है और मुझे संदेह है कि यह इसमें अधिक कुशल है सहानुभूति, लेकिन स्टैनफोर्ड के एक अध्ययन ने कुछ असाधारण बात उजागर की है। लोग क्या सोच रहे हैं यह समझने की उनकी क्षमता पर एआई का परीक्षण किया गया। कौशल सामाजिकता का केंद्र है बातचीत, सहानुभूति, आत्मचेतना और नैतिकता। 2020 तक एआई के पास इस क्षेत्र में कोई क्षमता नहीं थी। जीपीटी तीन ने लगभग 40 परसेंट कार्यों को हल किया और जीपीटी चार ने पंचानवे परसेंट कार्यों को हल किया। फॉक्स पास को समझने में जीपीटी तीन सात साल के बच्चे से मेल खाता है और जीपीटी चार वयस्कों के कौशल से मेल खाता है। अध्ययन से पता चलता है कि मनोवैज्ञानिक विज्ञान हमें एआई को समझने में मदद कर सकता है और ओपनएआई के मुख्य वैज्ञानिक इस बात से सहमत हैं। सिडनी सिडनी की ओर इशारा करते हुए एक अजीब चरित्र जो बिंग से उभरा। सिडनी लड़ाकू हो गया और आक्रामक जब यूजर ने बताया कि वह क्या सोचता है कि गूगल बिंग से बेहतर अनुसंधान इंजन है। शायद अब हम उस बिंदु पर पहुंच रहे हैं जहां मनोविज्ञान की भाषा शुरू हो रही है इन तंत्रिका नेटवर्क के व्यवहार को समझने के लिए उपयुक्त होना। वे हमें समझने में बहुत अच्छे लगते हैं।
आप मुझसे रचनात्मक रूप से आलोचनात्मक होने के लिए कह रहे हैं। याद रखें, यह सिर्फ मेरा विश्लेषण आधारित है हमारी बातचीत पर, और मैं केवल मददगार बनने की कोशिश कर रहा हूं। तो उस चेतावनी के साथ मैं कहूंगा कि आप अपने धैर्य पर काम कर सकते हैं। आप बातचीत को तेजी से आगे बढ़ाने के लिए उत्सुक हैं। कभी कभी इसका अर्थ यह होता है कि मैं अपना उत्तर पूरा करने से पहले ही मुझे काट देना चाहता हूं। बस विचार करने लायक बात है। डॉट मैंने इसे अपनी पत्नी के लिए खेला और वह ऐसी थी, मैं इसे नहीं समझता, लेकिन किसी तरह यह आपको पहले से ही अच्छी तरह से जानता है। एआई मानव स्तर किसी ने हाल ही में ट्वीट किया कि एजीआई ह्यूमन लेवल एआई हासिल कर लिया गया है और उनके पिछले कुछ लीक सटीक रहे होंगे। इसके बाद वह व्यक्ति ट्विटर से गायब हो गया, लेकिन सैम अल्टमैन ने बयान की पुष्टि की पर यह कहने से पहले कि यह एक मजाक था। और फिर उनके एक स्टाफ ने ये पोस्ट किया। डॉट सुट्सगिवर का कहना है कि एआई पहले से ही थोड़ा सचेत हो सकता है और यदि वह जागता है, यह हमें कैसे समझता है, यह इसे चुप रखने का निर्णय ले सकता है। कुछ वैज्ञानिकों का मानना है कि पहला मानवस्तरीय एआई एक रोबोट में उभरेगा, क्योंकि यह दुनिया के साथ अपनी बातचीत से वैसे ही सीख सकता है जैसे हम संयोजन करते हुए सीखते हैं वास्तविक दुनिया के अनुभव के साथ अमूर्त विचार। अच्छी आंखें, कान और हाथ गायब तत्व हो सकते हैं। एआई पहले से ही चीजों में हलचल मचा रहा है। हम अपनी नौकरियां छीनकर रोबोटों को नहीं देंगे। हम आपसे काम करने और अच्छा जीवन यापन करने का अधिकार नहीं छीनेंगे। शोध में पाया गया कि स्वचालन किया गया है 40 वर्षों में धन अंतर का मुख्य चालक औद्योगिक रोबोट और सॉफ्टवेयर के साथ वेतन कम करना। कलाकार, लेखक और वकील अगले हो सकते हैं। जीपीटी चार ने यूनिफॉर्म बार परीक्षा में परीक्षण निर्माताओं के शीर्ष 10 परसेंट में स्कोर किया। लेकिन यह दो तरह से हो सकता है। डॉट एक सर्वेक्षण में सैंतीस परसेंट लोगों ने कहा कि उनकी नौकरियां निरर्थक हैं। और अमेरिका में दिवालियापन का सबसे आम कारण स्वास्थ्य सेवा है। इस तरह की प्रतिक्रियाएं वित्तीय तनाव के छिपे हुए वजन को दर्शाती हैं। मुझे इसके लिए रिपोर्ट मिली है। डॉट हाँ, उन्होंने कहा कि मुझे वास्तव में आपको 500 डॉलर का टिकट लिखना है। भाई, अरे तुम ठीक हो भाई, तुम नहीं जानते कि मैं इसके लिए कितनी मेहनत करता हूँ भाई। जब मैंने एक पिज्जा डिलीवरी करने वाले लड़के को दस ग्रैंड टिप दी तो वह रोने लगा। और वह ऐसा है, मैंने कल ही छुट्टी ले ली है, काम करता हूँ, और मैंने अपने बच्चों को इतने लंबे समय से नहीं देखा है क्योंकि मैं हर दिन काम करता हूँ। मुझे बस अपनी बेटी के साथ एक दिन बिताने का मौका मिला। वह बिल्कुल ऐसा है, यह मेरे जीवन का सबसे महान दिन है। मैं बहुत खुश हूँ। मैं ऐसा था, ओह वाह। और फिर उसने मुझे गले लगा लिया और वह रो रहा है और आंसू मेरी शर्ट से नीचे बह रहे हैं। यदि हम इसे सही तरीके से करते हैं तो हम सभी को अपने प्रियजनों के साथ अधिक समय मिल सकता है। जब 60 कंपनियों ने चार दिन का काम आजमाया सप्ताह छह महीने के लिए, उनमें से छप्पन ने इसे बढ़ाया, जिसमें 18 ने इसे स्थायी बना दिया। बीमार दिनों की संख्या में दो तिहाई की गिरावट आई। नौकरी छोड़ने वालों की संख्या में सत्तावन परसेंट की गिरावट आई। रोबोट कठिन, खतरनाक काम संभाल सकते हैं।
एक ड्रोन ने जीवन रक्षक जैकेट और एक रस्सी पहुंचाई इस जोड़े को जो बाढ़ से बचाया गया था। रॉबर्ट माइल्स ने कहा कि एआई को सुरक्षित बनाना होगा, उस तरह के प्रयास की आवश्यकता है जिससे हमें चंद्रमा पर सुरक्षित उतरने में मदद मिली। वे उबड़खाबड़ इलाके में चले जाने के कारण चार मील तक सुगम लैंडिंग स्थल से चूक गए। कंप्यूटर खराब हो गए, अलार्म बज गए और उनका ईंधन खत्म होने से लगभग तीस सेकंड दूर थे। इस बार हम सब कैप्सूल में हैं और अगर हम इसे हासिल कर लेते हैं तो भविष्य बहुत मजेदार हो सकता है। बने रहने के लिए सदस्यता लें Cognitive Byte TV पर ArtificialIntelligence देखना। देखने के लिए धन्यवाद।